आप जानते हैं रिपब्लिक टीवी के ऊपर जो टी आर पी इन्वेस्टिगेशन हो रही है उसके बारे में सब जानते हैं। आज कर्नाटका हाई कोर्ट ने रिपब्लिक के सी ओ ओ को एक बड़ी राहत दी है। वो राहत क्यों दी है? क्योंकि उनको लग रहा था कि उनको अरेस्ट किया जा सकता है इस केस के अंदर। वो इसलिए कर्नाटका हाई कोर्ट में पिटीशन डाली थी उन्होंने कि उनको ट्रांजिट बेल मिले। ट्रांजिट बेल क्या होती है कि जब आप किसी और स्टेट में होते हैं तो कोर्ट के पास वो पावर होती है, वो डिस्क्रिशन होती है कि कोर्ट आपको समय दे कि आप जिस कोर्ट में, जिस स्टेट में ऑफेंस हुआ है उस स्टेट के जो भी अप्रोप्रिएट फोरम है वहां पे जाके एंटीसिपेटरी बेल ले पाएं। सेशंस में या हाई कोर्ट में वो इंडिविजुअल का डिसीजन होता है। तो एक बड़ी राहत मिली है। और ये राहत कोर्ट ने क्यों दी? वो इसलिए दी, कोर्ट ने कहा कि दो बारी जो रिपब्लिक की सी ओ ओ हैं वो मुंबई पुलिस के सामने स्टेटमेंट दे चुकी हैं, सेवनटीन्थ को और एटीन्थ नवंबर को। उसके बाद कोर्ट ने कहा उनके फादर बीमार हैं और आजकल आप जानते हैं कोविड कितना फैला हुआ है, हर घर में कोई ना कोई बीमार है। मुझे पता नहीं वो कोविड से बीमार है या कोई और रीजन से बीमार है। तो वो बैंगलोर आ जाती हैं और वो इन्फॉर्म करके आती हैं बैंगलोर कि मैं वापस आके दोबारा ज्वाइन कर लूंगी, और दो बारी ज्वाइन कर चुकी हैं। पर फिर कुछ डेवलपमेंट्स होती हैं ऐसी टेक्निकल बातें हैं, तो कोर्ट ने कहा कि उनको लगना शुरू हो गया कि मुझे अरेस्ट करने वाले हैं, तो उन्होंने हाई कोर्ट में डाला कर्नाटका कि उनको ट्रांजिट बेल मिले कि वो जाके पुलिस इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करें और साथ ही साथ फिर वो अप्रोप्रिएट फोरम जाके एक नॉर्मल कोर्स में एंटीसिपेटरी बेल ले पाए। इसका बहुत विरोध हुआ, पर कोर्ट ने कहा कि उनको सिटीजन्स की लिबर्टी बचानी है, उनको सिटीजन्स के रेस्क्यू पे आना है, उनको अर्नेश कुमार जो लैंडमार्क जजमेंट है उसके हिसाब से चलना है। और कोर्ट ने आके ये रिलीफ दिया बीस दिन का, बहुत अच्छा रिलीफ दिया कि आप जाके अप्रोप्रिएट कोर्ट में जाके महाराष्ट्र के एप्लीकेशन डालिए। जल्दबाजी में ऐसा ना हो कि आपको कोर्ट जाने का टाइम ही ना मिल पाए और आपके साथ कुछ हो जाए, अरेस्ट हो जाए, तो ये कोर्ट ने टाइम दिया। It is a big decision of the court, it is a decision जो प्रोफेशनल है, एक हाईली क्वालिफाइड प्रोफेशनल है, सी ई ओ हैं कंपनी की, उनको एक बिग रिलीफ मिलेगा। और अब जो महाराष्ट्र के अप्रोप्रिएट कोर्ट्स हैं जहां भी वो जाएंगी वहां पे सुनवाई होगी। पर कई बार ये जो बिग रिलीफ मिलता है, ब्रीदिंग रूम मिलता है, ये बहुत जरूरी होता है डेमोक्रेसी में। एंड में जो फाइनल चीज होती है वो तो इन्वेस्टिगेशन के हिसाब से होती है, पर ये सिटीजन्स की लिबर्टी के लिए, that is why हमेशा बोलता हूं कि आप जब भी नाराज होते हैं हमारे देश के कोर्ट्स ही हैं जो रेस्क्यू पे आते हैं। और बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे ये, और हर कोर्ट आता है रेस्क्यू के लिए, ये मेरा मानना है, कभी एक आध जजमेंट आपको पसंद आए ना आए अलग बात है, बट वो इंडिविजुअल वो चीज होती है, बट ब्रॉडली कोर्ट्स ही हमेशा रेस्क्यू के लिए आते हैं जहां पे उनको लगता है किसी भी किसी भी स्टेट में, किसी भी पुलिस में, किसी भी जगह पे एक्सेसिव एक्शन हो रहा है। So this is a good development, this is a big development and I thought आपको ये पता होना चाहिए कि एक राहत आई है इस केस के अंदर।